तो क्या indus Game एक Scam है? ऐसा मैं नहीं कहता, आप डिस्कॉर्ड पे जाओगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जर्नल फीड या जर्नल चैट्स में जाके आप अगर एक बार चेक करोगे ना तो आपको हर बंदा कहता हुआ नजर आएगा कि इंडस is a Scam. ऐसा क्यों, मैं बताता हूँ। तो बात है आज से तीन से चार दिन पहले की, यानी तारीख नाइन की, और उस दिन इंडस के जो ऑफिशियल सर्वर थे डिस्कॉर्ड के, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, इन तीनों पे एक चीज़ अनाउंस होती है, और एक्स पर भी मान लो, ठीक है, इन सब पे एक चीज़ अनाउंस होती है कि आपको थाउजेंड की का डिस्ट्रीब्यूशन किया जाएगा मंडे के दिन। अब ऐसा होता है कि भाई साहब मंडे आता है, पाँच बजते हैं, पाँच बज के एक मिनट होता है की नहीं आती, यानी थाउजेंड की का एक परसेंट भी हिस्सा नहीं आता। दस मिनट होते हैं पाँच बज के, की नहीं आती, पाँच साढ़े पाँच हो जाते हैं की नहीं आती, छः बज जाते हैं नहीं आती, सात आठ नौ दस बारह, और लोगों ने तो बारह बजे तक इंतज़ार किया और उस बीच जो चैट्स चल रही थी, तो भाई साहब आप पढ़ते एक बार, Indus is a scam, Indus is a scam, और बहुत लोगों ने तो ऐसा लिख रखा है भाई जब देना ही नहीं था तो दे क्यों रहे हो। और बहुत सारे लोगों ने उस समय सर्वर लीव भी कर दिया था, मतलब उस समय इंडस को बिल्कुल छोड़ दिया गया और वहाँ पर जो चैट्स थी बिल्कुल स्लो हो गई, मतलब ख़त्म, ऐसा समझ लो कोई बात ही नहीं करना चाहता इंडस के बारे में, और इंडस को लोग Scam कह के इसलिए छोड़ के चले गए वहाँ से। इंडस के डिस्कॉर्ड सर्वर पर सत्तर हज़ार लोग मौजूद हैं, और उस समय सोचो भाई साहब सत्तर हज़ार लोगों में से सिर्फ एक या दो चैट्स ही रिलीज़ हो रही हैं, तो भाई सोच सकते हो भाई कितना लोग हेट करने लगे या कितना लोग डिमोटिवेट हो गए कि भाई की मिलने वाली थी, गेम ट्राई करने को मिलता, पहले तो उम्मीद बनाई कि पाँच छः बार कि भाई हमें चीज़ मिल दी जाएगी, फिर उम्मीद को चाटा मार दिया गया। और भाई पूरे डिस्कॉर्ड सर्वर पर भाई इतने मतलब ऑफिशियल लोग मौजूद हैं डिस्कॉर्ड पर इंडस के पास, बट उनमें से एक भी बंदा अवेलेबल नहीं था कि भाई उनके सवालों का जवाब दिया जा सके कि आखिर की आई तो आई क्यों नहीं। मतलब पाँच बजे बोल के आप साढ़े पाँच कर सकते थे, छः कर सकते थे भाई, पर की डाली ही नहीं, ऐसा थोड़ी ना होता है यार। आप मतलब बोली है कोई चीज़ तो करनी चाहिए ना। और आप बताइए आप इस बारे में क्या सोचते हो कि इंडस की की आई क्यों नहीं, या इंडस सच में एक Scam हैगा?